हाय एवरीवन, मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ अंडे के पकौड़े की रेसिपी, जो कि हेल्दी भी है और टेस्टी भी। तो बनाने का तरीका थोड़ा डिफरेंट है। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जिन्होंने नहीं खाया होगा, तो जिन्होंने नहीं खाया है, जो फ़िश खाते हैं उसके अंडे नहीं खाते हैं, तो वो भी एक बार ज़रूर इसे इस पूरी वीडियो को देखिए और आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट ले ली है और हम यहाँ पे जो मछली के अंडे हैं ना, वो मैंने ले लिया है। मछली के अंडे जो है उसको आप बहुत ज़्यादा वॉश नहीं कर सकते हैं, इसको बस एक बार हल्के पानी से धो करके निकाल लीजिए। यहाँ पे मैंने ले लिया है बारीक चॉप किए हुए प्याज, ओनियन, वो मैंने एक बड़े साइज़ का, उसके साथ में मैंने डाला है। उसी के ऊपर मैंने सॉल्ट डाला है, क्योंकि हमने जितने अंडे हैं बनाने, मछ-, मछली के अंडे मतलब फ़िश के अंडे, उसके अकॉर्डिंग हमने लिया है सॉल्ट। उसके बाद ढेर सारी बारीक कटी हुई हरी मिर्च, अगर आप तीखी स्पाइसी खाते हैं तो ज़रूर डालिएगा, क्योंकि इसमें वही सब ज़्यादा अच्छा लगता है। हर बारीक कटी हुई हरी मिर्च ढेर सारी और ढेर सारा कटा हुआ धनिया <laughs> तो मैं वही डालने वाली हूँ। यहाँ पे जो धनिया है वो मतलब बारीक कटी हुई है, ज़्यादा मोटे नहीं कट करके आपको लेना है, क्योंकि हमें पकौड़े बनाने हैं और वो भी फ़िश के अंडे के। तो और यहाँ पे मैंने ले ली है रेड चिली पाउडर, तो वो मैंने वन एंड हाफ स्पून लिया है। यहाँ पे मैंने वन स्पून मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर ली है और इस यहाँ पे मैंने धनिया लिया है एक चम्मच, उसी के साथ में एक चम्मच मैंने जीरा पाउडर लिया है। और ये जो मसाले बना रहे हैं ना, इसमें हम थोड़ी सी खटाई भी ऐड करेंगे। तो खटाई या नींबू, अगर आप खटाई अगर नहीं पसंद करते हो तो नींबू भी ऐड कर सकते हो, या फिर थोड़ा सा इमली का पानी ऐड कर सकते हो, क्योंकि थोड़ा सा खट्टापन इसमें बहुत अच्छा लगता है। और ये जो मसाले हैं जो रेडी करने वाले हैं, इसमें ना थोड़ा सा अगर आप स्पाइसी खाते हो तो ज़रूर इस चीज़ को ट्राई कीजिएगा। उसी के साथ मैंने थोड़ा सा टू, टू पिंच मैंने यहाँ पे रेड कलर डाला है, जो कि एक मतलब उसके मतलब खाने पकौड़े जो है ना उसके कलर को काफ़ी अच्छा इन्हेंस करता है, तो ज़रूर डालिएगा। अगर कलर आप यूज़ कर सकते हो खाने वाले अच्छी क्वालिटी के कलर लेकर के। साथ में मैंने चार चम्मच यहाँ पे बेसन लिए, चने के बेसन अलग बाउल में। उसी के साथ मैं डालूँगी यहाँ पे कॉर्नफ्लावर दो चम्मच, तो मैंने यहाँ दो चम्मच कॉर्नफ्लावर और इसी में मैंने डाला है ये आमचूर पाउडर, कच्चे आम का पाउडर। और यहाँ पर फ़िश है, इसे हमने जो लिया है अभी हमने इसे तोड़ा नहीं है, सेल में है ये। तो यहाँ पे हम सारे प्याज और जितने भी हमने मसाले बेसन वगैरह जो लिए हैं ना, उन सबको ऐड कर लेंगे, यहाँ पे हम डाल देंगे। और डालने के साथ अब प्याज और वो मसालों के साथ में, बेसन के साथ में हमें इस अंडे को अच्छे से करना है मिक्स। और कलर जो मैंने आपको बताया है ना, ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहें तो नहीं भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मतलब किसी भी खाने की चीज़ अगर देखने में भी काफ़ी अच्छी लगे ना तो फिर ज़्यादा मज़ा आता है। <laughs> तो इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कलर दिया है, ज़रूर डालिएगा। अगर नहीं डालेंगे तो थोड़ा सा कलर डल आएगा, बन बनता है पकौड़े का तो, लेकिन क्योंकि ये फ़िश के अंडे का है तो लेकिन फिर भी टेस्ट तो बिल्कुल वही आने वाला है। तो कलर नहीं भी यूज़ किया तो भी चलेगा, कोई बात नहीं है।
और यहाँ पर मैं अच्छे से इसे मिक्स करूँ। इसमें कोई एक मतलब थोड़ा सा भी आपको एक चम्मच भी पानी इसमें ऐड नहीं करना है, सिर्फ उन मसाले के साथ में इस अंडों को। तो शुरुआत में आपको थोड़ा ड्राई ड्राई लगेगा, लेकिन जैसे जैसे आप मिक्स करते जाएंगे ना वैसे वैसे वो एकदम से मतलब उसके अंदर से अपने आप पानी आती है। यहाँ पे मैंने एक चम्मच लहसुन के पेस्ट डाले हैं। तो लहसुन के पेस्ट मैंने पहले नहीं डाले थे, पहले मैंने प्याज वगैरह को मिक्स कर लिया है, उसके बाद लहसुन को डाला है। आप चाहें तो साथ में भी डाल सकते हैं, उसका कोई ऐसा कुछ भी नहीं है कि उसको बाद में ही डालना है। और आपने देखा ना कि ये मिक्स करते करते एकदम से ये अच्छे से फैल गई है। तो यहाँ पर अब इसे छोटे छोटे मैं चम्मच से इसकी हेल्प से इस पकौड़े डालूँगी ऑयल में। और ये जो पकौड़े हैं ना बहुत जल्दी फ्राई होते हैं, इसलिए जब ऑयल अच्छे से हीट हो जाए ना तो गैस की फ्लेम को लो कर दीजिएगा, उसके बाद इसमें डालिएगा। और सच मानिए बहुत टेस्टी, जिन्होंने नहीं खाया है, जो नॉन वेजिटेरियन हैं और फ़िश खाते हैं लेकिन उन्हें अंडे ट्राई नहीं किए, उनको अच्छा नहीं लगता, तो एक बार ज़रूर इस पूरी वीडियो को आप देखिएगा और आप बनाइए, ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। तो बार बार आप बनाइएगा इस चीज़ को, क्योंकि बहुत टेस्टी लगती है। जैसे नॉर्मल अंडे के पकौड़े बहुत सारे लोग बनाते हैं इसके, तो ऐसे नहीं बनते हैं, लेकिन मैंने जिस तरीके से इसको बनाने का तरीका बताया है ना, अगर इस तरीके से बनाएंगे ना तो सही में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेंगे और एक भी पकौड़ा नहीं बचेगा। जितने भी आप अंडे के बनाएंगे ना, एक भी नहीं, मतलब फ्राई होते होते ही ख़त्म हो जाएगी, इतनी टेस्टी बनती है ये। तो लीजिए बन गई। और पौष्टिक तो खैर बहुत है, इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन भी है, तो इसलिए इस चीज़ ये हेल्थ के के पॉइंट ऑफ व्यू से देखिए तो काफ़ी मतलब ये हेल्दी भी है और हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। फ्राई आप इसको अगर ऑयल में अच्छे से फ्राई जैसे मैंने किया है वैसे करेंगे तो वो ज़्यादा टेस्टी लगती है। चाहे तो आप तवा पे भी हल्का हल्का ऑयल दे करके आप उसको, अगर आप ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस हैं तो आप ऑयल ज़्यादा इतने डीप फ्राई नहीं करके आप थोड़ा थोड़ा ऑयल तवे पर डाल करके भी आप सेक सकते हैं, उसका कोई प्रॉब्लम नहीं है। वो टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप डीप फ्राई करना चाहते हैं या तवे पे हल्के ऑयल में फ्राई करना चाहते हैं। वैसे अगर मेरी मानिए तो डीप फ्राई करके ही खाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कभी-कभी ही लोग खाते हैं और डीप फ्राई करके खाने में जो मज़ा है ना <laughs> वो सेकने में नहीं है, लेकिन वैसे आप कर सकते हैं, उसमें भी टेस्टी लगता है। तो चलिए ये देखिए, मैंने थोड़ा सा चुटकी भर मैंने यहाँ पे कलर ऐड किया था ना, तो इसकी जो पकौड़े के जो कलर है ना वो काफ़ी इन्हेंस हो गए हैं, काफ़ी देखने में भी अच्छे लग रहे हैं। तो बस देखिए, देखते ही देखते हमारे जो है ये पकौड़े बन करके हो गए हैं रेडी। और आपने कभी सोचा है कि इस तरीके से भी इसके पकौड़े बन सकते हैं और खाने में तो इससे भी ज़्यादा टेस्टी है। थोड़ा सा प्याज, थोड़ी सी हरी मिर्च और थोड़ी सी धनिया, थोड़ा सा नींबू का रस ऊपर से या फिर चाट मसाला डाल करके आप इसको सर्व कीजिए। एक भी सच मानिए फ्राई होते होते एक भी नहीं बचने वाली है। तो चलिए फ्रेंड, मेरी तो ये, मैंने तो ये रेसिपी आपके साथ शेयर कर ली है। अब आप भी जा कर के झटपट बनाइए, मतलब जब भी आप फ़िश लीजिए तो आप अंडे के साथ में ये रेसिपी बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ज़रूर से क्लिक कर दीजिए आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए।